दोस्तों, कल मैं गया था एक होम कंप्लेंट पे, मुझे वहाँ से कंप्लेंट आई थी कि सर जी हमारे घर की जो वेल स्विच है उसको जब हम दबाते हैं तो हमारे घर की जो door bell है वो बजती नहीं है, उसके अंदर से कोई भी आवाज़ नहीं आती है, ना घी ना गू ना गा झुचू ना चा, कुछ भी नहीं आती है। हालांकि उसके अंदर से कोयल की आवाज़ आया करती थी पहले। तो दोस्तों, आखिर बेल स्विच को दबाने के बाद भी, बजाने के बाद भी जो कल तक बजती थी अचानक से वो बंद क्यों हो जाती है, क्या कारण होते हैं, इसको कैसे चेक किया जाता है, कैसे पता लगाया जाता है कि स्विच खराब है या वेल खराब है, तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगी। मैं हूं आपके साथ रामू प्रसाद और आप हैं मेरे चैनल SE solution पर। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं अक्सर लोगों के घरों पे जा करके, यानी कि उनकी जो होम कंप्लेंट होती है इलेक्ट्रिकल की, उसको ठीक करता ही रहता हूं। तो कल मैं ऐसे ही एक घर के अंदर गया था जहां पर उनका कंप्लेंट आया था हमारे पास में। हम बेल स्विच को तो बाहर से दबाते हैं, लेकिन कितना ही दबा लें हमारी बेल के अंदर से कोई आवाज़ नहीं आती। जो हमारी door bell हमारे घर के अंदर लगी है उसके अंदर से कोई भी आवाज़ नहीं आती है। तो दोस्तों आखिर ये कहाँ पर प्रॉब्लम होती है, क्या बेल खराब होती है या स्विच खराब होती है? तो ऐसे मामले में स्विच भी आपका खराब हो सकता है और वेल भी खराब हो सकती है, लेकिन इन दोनों को चेक कैसे किया जाता है? जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कोई भी वेल स्विच लगी होती है तो वहां पे छज्जा होता है और कई बार ऐसा होता है कि खुले आसमान के नीचे, यानी कि छोटी सी दीवार है उसके ऊपर बेल स्विच लगा हुआ है। तो ऐसे में दोस्तों अक्सर एक प्रॉब्लम होती है कि जब भी बारिश आता है या कोई नमी वाला जैसे कोहरा वगैरह पड़ता है तो उसके ऊपर मतलब कोस की बूंदें या पानी की बूंदें पड़ती रहती हैं, जिसके कारण से कि वो जो स्विच है दोस्तों बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। खैर वो ख़राब होते हैं उसमें तो थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन दोस्तों अगर बेल स्विच सही है उसको दबाते हैं तो मतलब सही से काम करता है, फिर भी घंटी हमारी नहीं बजती है, बेल नहीं बजती है, तो आखिर ये प्रॉब्लम क्या होती है, तो इसको कैसे चेक करते हैं? तो उसके लिए दोस्तों आपको सिंपल से तीन टूल अपने पास रखने की आवश्यकता है। एक टेस्टर होना चाहिए आपके पास में, एक प्लास होना चाहिए और एक आपके पास में दोस्तों टेस्ट लैंप होना चाहिए, यानी कि सिंपल सा बल्ब और होल्डर, उसके अंदर दो वायर लगे हुए हों। इतने ही टूलों से आप इस प्रॉब्लम को आप चेक कर सकते हैं और इसको ठीक भी कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले जब हम उस घर पे गए तो हमने बाहर ही बिना किसी को बुलाए ही हमने सोचा कि क्यों ना इनको आवाज लगाने से पहले हम बेल को ही दबा के देख लेते हैं, अगर बज गई तो इसका मतलब है कि घंटे इनकी सही है। तो दोस्तों हमने बहुत बार इसको दबाया, प्रेस किया, लेकिन वहां से अंदर से कोई भी व्यक्ति नहीं आया, तो मजबूरन मुझे अंदर से आवाज लगा के बुलाना पड़ा कि भाई साहब दरवाजा खोलिए। तो दोस्तों दरवाजा तो खुल गया, लेकिन अभी प्रॉब्लम क्या है इसका पता नहीं लग पाया। हमने इसको कैसे चेक किया, तो दोस्तों इसको चेक करने के लिए आप भी इसी तरीके का इस्तेमाल कर सकते हैं कि आपको बेल के जो स्विच है, चाहे एक स्विच लगी है, चाहे दो लगी है, तीन लगी, कितनी लगी, जिन स्विचों पे आपको काम करना है उनको आपको दबा करके देखना है, यानी कि फ्लोर वाइज आपको पता चल जाता है कि कौन सा बटन दबाने से कौन सी घंटी बजेगी, तो उसी घंटी के ऊपर आपको टेस्टर से चेक करना है। यानी कि पहले तो आपको बोर्ड को खोलना है, बोर्ड को खोल करके उसके अंदर ये देखना है कि जो नीचे वाले पॉइंट पे या ऊपर वाले पॉइंट पे जहां पे लाइन की वायर लगी हुई होती है, लूप किया होता है सभी स्विचों के अंदर, उसके अंदर क्या लाइन आ रहा है यानी कि जो फेज का करंट है वो आ रहा है या नहीं। तो अगर आपके टेस्टर के अंदर फेज का करंट बताता है तो आपको ऐसे में स्विच को दोबारा से दबा करके उसके बाद उसके ऊपर टेस्टर लगा करके देखना चाहिए, यानी कि दबाने के बाद में दूसरे पॉइंट पे भी आपका टेस्टर दोस्तों ग्लो करना चाहिए। जैसे पहले वाले पे ग्लो कर रहा है उतना ही फुल तरीके से आपके दूसरे वाले पे भी ग्लो करना चाहिए। अगर आपका टेस्टर लाइन वाले से कम ग्लो कर रहा है, यानी लाइन वाली वायर पे लगाया था तो आपका टेस्टर जो कि तेज ग्लो कर रहा था, उसमें लाइट ब्लिंक कर रही थी, और दूसरे वाले पे लगाते हैं तो कम ब्लिंक करती है, जिसका मतलब है कि उस स्विच के अंदर प्रॉब्लम है, पानी जाने की वजह से वह शॉर्ट हो रहा है या कार्बन बढ़ने की वजह से शॉर्ट हो रहा है, जिसकी वजह से ये लाइट इसमें कम ब्लिंक हो रही है। अगर वह स्विच पूरी तरह से सही होगा तो आपकी जो टेस्टर दोस्तों पूरी तरह से ब्लिंक करेगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे आप इसको सीरीज लैंप से भी चेक कर सकते हैं। वहां पे अगर जैसे इंडिकेटर भी लगे हुए होते हैं तो इंडिकेटर के पॉइंट के जो न्यूट्रल है उसके ऊपर लगा करके और वेल स्विच का दूसरा पॉइंट है उसके ऊपर भी लगा करके आप उसको चेक कर सकते हैं, यानी कि आपका बल्ब तो है पूरी तरह से ग्लो करना चाहिए। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे आप इस तरह से पता लगा सकते हैं। लेकिन बारिश और कोहरे के अंदर रहने की वजह से हमारे स्विच अक्सर जाम हो जाते हैं, तो जब भी आप पांच महीने छह महीने के अंदर जाते हैं कोई वेल स्विच चेक करने के लिए तो वहां पे उसके स्विच को भी चेंज कर दीजिए। इससे आगे तक के लिए कस्टमर और आपको दोनों को फायदा हो जाएगा, परेशान नहीं होना पड़ेगा। तो दोस्तों इस तरह से तो हम वेल स्विच को चेक कर सकते हैं और उसका पता लगा सकते हैं कि इसके अंदर क्या खराबी है, खराब है या नहीं, चाहे वो एक स्विच लगा हो चाहे कितने ही स्विच उसके अंदर लगे हुए, सबको आप इसी तरह से चेक कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं। बाकी दोस्तों जब भी आप कोई भी चीज चेक करने जाते हैं, यानी कि घर की अगर वायरिंग चेक करने जा रहे हैं तो थोड़ा बहुत अपने साथ में तार ले लीजिए, एमसीबी चेक करने जा रहे हैं तो एमसीबी अपने साथ में रख लीजिए। इसी तरह से दोस्तों हमने भी अपने साथ में एक वेल स्विच और एक डोरबेल अपने साथ हमने रख लिया था ताकि वहां पे खराब हो तो उसको हम चेंज कर सके। पहले हम इस स्विच को चेंज करेंगे, उसके बाद में दोस्तों हम जा करके वेल को चेक करेंगे कि वेल खराब है या नहीं।
तो दोस्तों नई जो वेल स्विच होती है, पुश बटन होती है, कुछ इस तरह से होती है। इसको हमें इसके अंदर फिट करना है और कौन से तार को हटाना है। दोस्तों नीचे वाली वायर जो कि ये लाइन की है, फेस की, और ये वाली दोस्तों ये पॉइंट की वायर है वेल पे जो गई हुई है, और जो ऊपर जो टेप लगी हुई है दोस्तों ये इंडिकेटर ऊपर न्यूट्रल की वायर लगी हुई है। ठीक है, तो देख सकते हैं इनको आपको क्या करना है, इन दो वायरों को ही केवल हटाना है, एक पॉइंट वाली को जो वेल की है और ये जो लाइन की वायर है इसको आपको निकाल लेना है। और हो सके तो एमसीबी को गिरा दीजिए आप, नहीं तो आप अच्छे से जूते चप्पल सूखे पहन के कीजिए। और वेल को आपको जो स्विच है उसको चेंज कर दीजिए, इस तरह से आपका वर्क करेगा वो पुश बटन। और इसका कनेक्शन जैसे आपने खोला था वैसे ही आपको इसको कर देना है। देख सकते हैं हमारा ये कनेक्शन वगैरह सब कुछ हो गया है। इसको दोस्तों हम दीवार के अंदर जैसे सेट होता है वैसे अच्छे से फिट कर देंगे। और फिट करने के बाद दोस्तों इसको हम प्रेस करके देखेंगे।
दोस्तों बेल स्विच चेंज करने के बाद में अगर आपका door bell नहीं बज रहा है तो इसका मतलब है कि आपके जो door bell है दोस्तों वो भी खराब है। अगर वहां तक करंट पहुंच रहा है तो आपको उस बेल को, यानी कि जो डोर बेल लगा हुआ है वहां पे, उसको चेक करना चाहिए। उसको कैसे चेक किया जाता है दोस्तों, उसको चेक करने के लिए सिंपल आप उस डोर बेल को हटा लीजिए वहां से और उसको निकाल करके आप सिंपल से जो आपके दो वोल्ट का सॉकेट होता है उसके अंदर बटन दबा करके दोनों वायरों को लगाएंगे। अगर वो सही होगा तो बच जाएगा और नहीं सही होगा तो कुछ भी उसके अंदर से रिस्पॉन्स नहीं आएगा, ठीक है। और दोस्तों अगर आप उस पॉइंट पे चेक करना चाहते हैं कि जहां पे डोरबेल लगा हुआ था तो वहां पे आप सिंपल सीरीज लैंप को लगा दीजिए, हैं, उसकी सीरीज लैंप आपकी जो दो तारे हैं उसके उसको उसके ऊपर जाकर सिंपली जोड़ दीजिए और बाहर से बटन को किसी को बोल दीजिए कि प्रेस करे। जब वहां से वो बंदा वो प्रेस करेगा तो आपका जो बल्ब है दोस्तों वो चालू होगा, बंद होगा, चालू होगा, बंद होगा। इसका मतलब है कि आपकी जो वायरिंग वगैरह सब कुछ है ठीक हो गई है, कंप्लीट हो गई, जो स्विच वगैरह था उससे चेंज करके, है, यानी कि पीछे की लाइन जितनी भी है सब ठीक है। अभी आपकी जो कि बेल ही खराब है तो बेल को आपको चेंज कर देना होगा। तो दोस्तों ऐसे में हम बेल लेकर के आए हैं, यहाँ पे बेल को हम सिंपल जैसे हमने निकाला था उसी जगह पर इसको लगा देंगे। लगाने के बाद में दोस्तों फिर से हम बजा करके इसको देखेंगे कि ये बज रहा है या नहीं। तो चलिए दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो घंटी है ये बजने लग गई है और इसी के साथ दोस्तों हमारा यहाँ पे काम भी खत्म हो जाता है। तो दोस्तों इसी तरह से आप भी अपने जो भी कंप्लेंट पे जाते हैं, बेल की अगर कंप्लेंट आती है तो इसी तरह से चाहे कितने फ्लोर हैं वहाँ की बेल नहीं बज रही है तो आप इसी तरह से उसको चेक कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं कि बेल खराब है या स्विच खराब है या दोनों खराब है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और इसी तरह की वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय सिया राम।